नमस्कार। हमने वेव एंड ऑसिलेशंस के यूनिट सेकंड में अध्यारोपण सिद्धांत, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन समझा है। अध्यारोपण सिद्धांत का उपयोग करते हुए हम आज phase velocity और group velocity को सीखने का प्रयास करते हैं। आप जानते हैं, मैंने आपको बतलाया था wave motion. What is wave motion? It is nothing except a disturbance in medium which propagate with certain velocity, and this disturbance causes the elastic wave. क्या कहना चाहते हैं? जब माध्यम के अंदर इलास्टिक वेव जनरेट होती है, किसी डिस्टरबेंस के कारण होती है, तब उस स्थिति में जो माध्यम के कण हैं उनकी जो गति है वो एक तरीके से सरल आवर्त गति होती है और निश्चित रूप से जो डिस्टरबेंस है वो एक निश्चित वेग से आगे चलेगा। यदि हम इन गतिशील करते गतिशील कणों को एक ऑसिलेटर के रूप में मान लें तो हम ये कह सकते हैं कि ऐसे अनेक ऑसिलेटर्स का जो कपल्ड सिस्टम है, ऐसे अनेक ऑसिलेटर का जो कपल्ड सिस्टम कपल्ड सिस्टम होगा वह वेव को जन्म देगा और तरंग में इन घटक दोलकों में उनकी कलाओं के द्वारा एक कोरिलेशन भी होगा। आप जानते हैं locus of all point which vibrate in same phase is said to be wave front, उसे हम तरंगाग्र कहते हैं। और यह माध्यम में जिस वेग से गति आगे करता है, माध्यम में जिस वेग से समान कला में डिस्टरबेंस आगे बढ़ता है, हम उसको phase velocity कहते हैं। हम प्रोग्रेसिव वेव की इक्वेशन से परिचित हैं। प्रोग्रेसिव वेव का जो इक्वेशन होता है वह है y is equals to a sine of omega t minus k x.
where omega is angular frequency and k is propagation constant. हम प्रोपेगेशन कांस्टेंट को टू पाई बाई लैम्डा कहते हैं। अब यदि हम कहें कि माध्यम में जो तरंग जिस वेग से चल रही है वह समान कला से चले, यानी उसकी जो फेज है, आर्गुमेंट है, वह कांस्टेंट होना चाहिए, तो हम वेग ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं कि जो इसका कला कोण है प्रगामी तरंग का, वह कला कोण है omega t minus k x, तो हम इसको कांस्टेंट के बराबर लिख लेते हैं। अर्थात कला कोण बराबर है omega t minus k x is equals to phi is equals to constant. इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो डिफ्रेंशिएशन से रिलेशन हमको मिलता है omega d t minus k d x is equals to zero. It means d x by d t is equals to omega by k. और ये जो relation d x by d t आया है जो ओमेगा बाई के के तुल्य है, हम इस रिलेशन को ही phase velocity कहते हैं। ध्यान रहे, ये जो phase velocity की हमने एक्सप्रेशन ड्राइव की है, यह किस सूरत में की है, किस परिस्थिति में की है? माध्यम में जब वेग समान कला के तल अथवा विक्षोभ जिस समान कला से आगे बढ़ता है, हमने उस स्थिति में, उस केस में phase velocity की कैलकुलेशन की है। अब हम phase velocity की इस कंसेप्ट के आधार पर group velocity को बनाना चाहते हैं, group velocity का कंसेप्ट डेवलप करना चाहते हैं। आप जानते हैं कि जो वाइट लाइट है, वाइट लाइट में सेवन कलर्स होते हैं, अलग-अलग कलर्स होते हैं, सभी कलर की अलग-अलग फ्रीक्वेंसी है, सभी कलर के अलग-अलग वेलोसिटीज़ है। तो जब ये डिफरेंट डिफरेंट वेव्स <coughs> का सुपर इम्पोजिशन होता है, एक दूसरे के ऊपर अध्यारोपण होता है, तो अध्यारोपण होने से जो रिजल्ट मिलता है वह रिजल्ट है कि हमें वाइट लाइट प्राप्त होती है। उसी प्रकार से यदि कोई स्ट्रिंग है उसको खींच करके छोड़ दिया जाए, अर्थात उसमें हम अनुप्रस्थ तरंग की रचना कर दें, तब निश्चित रूप से डोरी में भी एक डिस्टरबेंस होगा। और ये जो डिस्टरबेंस है, यह डिस्टरबेंस सिर्फ एक तरंग के रूप में नहीं होता है, बल्कि यह डिस्टरबेंस भी, अ, एक तरंग समूह के रूप में होता है। और जो तरंग समूह बनता है उसकी जो रचना होगी वह अध्यारोपण सिद्धांत के अनुसार होगी। तो इस प्रकार का जो समूह बनता है जिसका मॉड्यूलेटेड एम्पलीट्यूड का जो एनवेलप होगा और वह एनवेलप जिस वेलोसिटी से गति करेगा, हम उसको group velocity कहेंगे। इस बात को हमें एक बार और सुनना चाहिए। यदि हम स्ट्रिंग पर कोई वेव जनरेट करके छोड़ दें तो जो मीडियम में डिस्टरबेंस हुआ है वह डिस्टरबेंस एक तरंग समूह के रूप में होता है। इसकी रचना अध्यारोपण सिद्धांत से होती है। तो ऐसे हालात में जो मॉड्यूलेटेड एम्पलीट्यूड का एनवेलप है, वह एनवेलप जिस वेलोसिटी से गमन करता है हम उसको group velocity कहते हैं। आपको ये जानकारी है कि हम वेव मोशन का जो एप्लीकेशन है वह एक जगह से दूसरे स्थान पर कई बार मैसेज भेजने में किया जाता है। जैसे कि ट्रांसमिटिंग स्टेशन पर जो वेव है उसके साथ सिग्नल को भेजने के लिए ओरिजिनल वेव में कुछ हम चेंज करेंगे जिसको हम मॉड्यूलेशन कहेंगे, और रिसीविंग एंड पर जब इस मैसेज को प्राप्त कर लिया जाता है तो फिर वहाँ पर उस मैसेज को प्राप्त करने के लिए डिकोडिंग किया जाता है और यह डिकोडिंग डीमॉड्यूलेशन के द्वारा संभव है। मॉड्यूलेशन जो प्रक्रिया होती है वह प्रक्रिया अध्यारोपण सिद्धांत के द्वारा की जाती है और इस प्रकार से विभिन्न आवृत्ति की तरंगों के अध्यारोपण से एक हम ऐसी परिणामी तरंग बना लेते हैं जिसका आयाम नियत नहीं रहता बल्कि समय के साथ बदलता रहता है और निश्चित रूप से ऐसे मॉड्यूलेटेड एम्पलीट्यूड का जो एनवेलप है वह एनवेलप group velocity कहलाता है। इस प्रकार का जो उदाहरण है हम रेडियो वेव्स के ट्रांसमिशन और रिसेप्शन में भी करते हैं। मान लीजिएगा <clears throat> दो तरंगे हैं ओमेगा वन ओमेगा टू, जिन, जिनमें आवृत्ति अंतर बहुत कम है, समान आयाम है। हमने उन दो तरंगों प्रगामी तरंग की जो समीकरण है y equals to A sine omega one minus omega one t minus k x, द्वितीय समीकरण है y two is equals to A sine of omega t omega two t minus k two x. इन दो तरंगों के बी वन बी टू घटक हैं, के वन के टू उनके संचरण नियतांक हैं। तो हम इस पर अध्यारोपण सिद्धांत लगाते हैं। अध्यारोपण सिद्धांत के लिए अध्यारोपण सिद्धांत के अनुसार परिणामी तरंग का जो विस्थापन होता है दोनों के एल्जेब्रिक सम से दिया जाएगा। दोनों का एल्जेब्रिक सम हुआ y is equals to y one plus y two. अब हम इस समीकरण में sine C plus sine D trigonometrical function का यूज करते हैं और उसके अनुसार two sine C plus D by two cos C minus D by two का प्रयोग करते हुए ये समीकरण प्राप्त करते हैं। इस समीकरण में हमने थोड़ा सा परिवर्तन किया है, थोड़ा सा एजम्पशन किया है और हमने कहा है कि omega one plus omega two by two को हमने एवरेज ओमेगा के बराबर मान लिया है, इसी प्रकार से K one plus K two by two को के मान लिया है, जबकि ओमेगा और के में जो डिफरेंस है, अंतर है, हमने उसको डेल्टा ओमेगा डेल्टा के कहा है। इस प्रकार के एजम्पशन लेते हुए हम परिणामी तरंग जो अध्यारोपण सिद्धांत से बन रही है उस तरंग का समीकरण निकाल सकते हैं और वह समीकरण हमें प्राप्त हो रहा है जिसे मैंने समीकरण एक से दिखाया है, y is equals to two A cos of delta omega t minus delta k x sine of omega t minus k x. अब ध्यान देखिएगा, ये जो समीकरण हमें मिली है ये परिणामी तरंग की समीकरण है और यह परिणामी तरंग की समीकरण भी उन दोनों तरंगों की तरह है। हम कह रहे हैं कि हमें group velocity का मान निकालना है, तो group velocity का मान निकालने के लिए निश्चित रूप से जो अवस्था होनी चाहिए वो कैसी होनी चाहिए, डेल्टा ओमेगा और डेल्टा की से जो एनवेलप बन रहा है उस मॉड्यूलेटेड जो वेव बन रही है, हम इस वेग का जो समूह होगा उस वेग के समूह को ही group velocity कहेंगे। अतः इस एनवेलप की एक निश्चित वेलोसिटी के लिए इसका जो मान है वह कांस्टेंट होना चाहिए, अर्थात delta omega t minus delta k x is equals to constant. हम इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं और डिफ्रेंशिएट करने पर हमें group velocity का मान प्राप्त हो जाता है और group velocity का जो मान प्राप्त हुआ है वह delta omega by delta k प्राप्त हो गया है। आप देखिएगा नोडल जो पॉइंट्स हैं उन पॉइंट्स पर एनर्जी का ट्रांसफ़र निस्पंद बिंदुओं के बाहर नहीं होता, लेकिन यदि नोडल पॉइंट भी गतिमान है <coughs> तो ऊर्जा का स्थानांतरण, ट्रांसफ़र ऑफ एनर्जी, फिर ग्रुप वेग से होगा। ध्यान रहे अप्रगामी तरंगों में नेट ऊर्जा का प्रवाह नहीं होता है। हम इस कंसेप्ट का यूज करते हुए हमने दो रिजल्ट निकाले हैं। पहला निकाला था phase velocity के लिए सूत्र, दूसरा निकाला था group velocity के लिए। तो group velocity के इस समीकरण का प्रयोग करते हुए हम B G is equals to d omega by d k partial differentiation कर रहे हैं और पार्शियल डिफ्रेंशिएशन में हमने इसको लैम्डा में ब्रेक किया है और फिर <coughs> d lambda by d k is equals to minus lambda square by two pi जो मैंने बॉक्स में सॉल्व किया है, इस रिजल्ट का प्रयोग करके हम इस मान को यहाँ सब्स्टिट्यूट कर देते हैं। इस मान को सब्स्टिट्यूट करने पर हमें group velocity का समीकरण प्राप्त हो रहा है और यह समीकरण है B G is equals to B P minus lambda D B P by D lambda. अगर हम इस समीकरण को फ्रीक्वेंसी के फॉर्म में ड्राइव करना चाहें तो इस प्रकार से मैंने ड्राइव कर दिया है। यह इक्वेशन टू है, यह इक्वेशन टू ए है। तो हमने phase velocity और group velocity के रिलेशंस निकाल दिए हैं। पहला समीकरण तरंग दैर्ध्य की टर्म में निकाला है, जबकि द्वितीय जो समीकरण है वह हमने आवृत्ति के फॉर्म में निकाल दिया है।
यदि हम अपवर्तनांक, यदि हम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की फॉर्म में अगर रिलेशन को यूज करना चाहें तो मैंने वह रिलेशन भी ड्राइव कर दिया है। अ, ये जो फार्मूला हमने ड्राइव किए हैं, इन फार्मूला का जो उपयोग है यह न्यूमेरिकल में हो सकता है, इसलिए, अ, हमको ये फार्मूला याद रखना चाहिए। अब हम इस सिद्धांत जो विकसित किया गया है उसके आधार पर डिस्पर्सन मीडियम को डिफाइन करने का प्रयास करते हैं। आप देखिएगा डिस्पर्सिव मीडियम क्या होता है। आप जानते हैं कि जब कभी किसी माध्यम में जो phase velocity है, यदि phase velocity फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करे, यदि phase velocity फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करे तो वो है जो माध्यम हो गया वह मीडियम होगा, वह डिस्पर्सिव मीडियम होगा। उदाहरण के लिए आप जानते हैं कि जैसे किसी डिस्पर्सिव मीडियम है तो उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी की वेव्स होंगी उनके लिए वेलोसिटी भी अलग-अलग होगी। हम इस बात के लिए अपने छोटी क्लासेस में कुछ प्रयोग किए हैं और वह हमने प्रयोग प्रिज्म का किया है। जब उस प्रिज्म से वाइट लाइट गुजरती है तो वह अपने कंपोनेंट्स कलर में स्प्लिट हो जाती है, टूट जाती है। कारण क्या है? कारण यह है कि इसमें जो डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं उन डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का प्रिज्म में डिफरेंट डिफरेंट वेलोसिटी होता है, डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसी होता है। रेड कलर के लिए जो वेलोसिटी है वो सबसे ज़्यादा होता है। तो ऐसे केस में जब उसका वेलोसिटी अलग है, फ्रीक्वेंसी अलग है, तो इनका जो डिवीज़न होगा और इस घटना को हम डिस्पर्सिव मीडियम के तौर पे कहेंगे। और अंत में जो वाइट लाइट सिग्नल हमें प्राप्त होगा वह है इन सभी के अध्यारोपण से ही प्राप्त होगा। और जो अध्यारोपण से फिर हम जो <coughs> मॉड्यूलेटेड एम्पलीट्यूड का एनवेलप बनेगा, हम उसका जो वेलोसिटी बनेगा उसको group velocity के रूप में कहेंगे। तो group velocity का महत्व क्या है? महत्व यही है कि बेसिकली तरंग समूह में जो स्टोर एनर्जी है वह स्टोर एनर्जी group velocity से ही मूव करती है। आप देखिएगा, यदि <clears throat> यदि माध्यम के अंदर जो phase velocity है वह आवृत्ति पर निर्भर नहीं करती है तो उस केस में मीडियम डिस्पर्सन लेस कहलाएगा, किसी प्रकार का डिस्पर्सन नहीं होगा, जिसको मैंने गणितीय संबंध इस प्रकार से लिखा है, D B P by D K, अथवा वो फ्रीक्वेंसी हो, वेवलेंथ हो, किसी पर डिपेंड नहीं कर रहा है तो वह जीरो हो गया, अर्थात उस केस में B G is equals to B P होगा और यह घटना डिस्पर्सन लेस कहलाएगी। <clears throat> यदि D B P by D lambda positive है, तब उस केस में phase velocity का मान group velocity से ज़्यादा होगा और हम इसे नॉर्मल डिस्पर्सन कहेंगे। लेकिन यदि D B P by D lambda negative है तो नेगेटिव होने से आप जो पहला सूत्र है देख रहे हैं और आप ये <clears throat> जानकारी कर सकते हैं कि जो group velocity का मान है वह phase velocity से ज़्यादा होगा। और इस तरह के सूरत हालात होने पर हम इसको अनोमलस डिस्पर्सन कहते हैं। मैंने डायग्राम्स में तीनों तरह की सिचुएशन को ग्राफ में प्रेजेंट किया है। बीच में मैंने डिस्पर्सन लेस मीडिया की बात की है, तो मैंने नॉर्मल डिस्पर्सन और अनोमलस डिस्पर्सन के लिए भी आपको समझाया है। परीक्षा की दृष्टि से ये एक महत्वपूर्ण सवाल है जिसमें डिस्पर्सन की बात की जा सकती है, phase velocity की बात, group velocity की बात, उनकी परिभाषाएँ पूछी जा सकती है और phase velocity और group velocity के मध्य में जो रिलेशंस हैं उनको ड्राइव कराया जा सकता है। साथ ही परीक्षा में इस आर्टिकल से संबंधित सामान्यतः कुछ न्यूमेरिकल भी हमको प्राप्त होते हैं। धन्यवाद।